नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ ये पापड़ की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है। कुछ ही मिनटों में सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है और टेस्टी तो इतनी होती है कि मन करता है बस खाते ही जाएं। तो गर्मियों में अगर आपके पास कोई सब्ज़ी अवेलेबल नहीं है, घर में मेहमान आ गए हैं, तो झटपट आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इसे बनाना शुरू करते हैं। पापड़ की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने प्लेट में लिए हैं पाँच मीडियम साइज़ के पापड़ और मैंने लिए हैं bikaneri papad. तो ये बीकानेरी ब्रांड के पापड़ हैं, ये बहुत टेस्टी होते हैं और उनकी सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनती है। अगर ये अवेलेबल ना हो तो आप किसी दूसरी ब्रांड के भी पापड़ ले सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन पापड़ को सेकेंगे। इसके लिए आप गैस को पहले ऑन कर दें। तो एक एक पापड़ आपको लेना है और इस पर सेकना है। तो डायरेक्ट बर्नर पर ही इसे हम सेकेंगे। तो इसे मैंने रख दिया है। अब चिमटे की मदद से फटाफट से इसे आपको पलटते रहना है ताकि ये कहीं से जले ना, और जल्दी जल्दी इस तरह से पलटते हुए इन्हें आपको सेक लेना है। तो देखिए मैंने एक पापड़ सेक लिया है। सेम इस तरीके से हम दूसरा पापड़ भी सेक लेंगे। बस ध्यान ये रखें ज़्यादा देर तक इसे आप बर्नर पर ना रखें, वरना पापड़ जल जाएगा। तो इस तरह से जल्दी जल्दी पलटते हुए आपको पापड़ को सेकना है। कहीं से थोड़ा कच्चा रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से मैं सारे पापड़ यहाँ पर सेक लूँगी। तो ये देख सकते हैं मैंने सारे पापड़ सेक लिए हैं। अब पापड़ को हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। तो देखिए पापड़ अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो अब आपको क्या करना है, एक दूसरी प्लेट लेनी है। तो मैंने यहाँ पर ये दूसरी प्लेट ले ली है। इसके अंदर हम पापड़ को तोड़ करके रखेंगे। तो अब पापड़ के आपको टुकड़े करने हैं। तो इस तरीके से हम छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे इसके। ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं कर रही हूँ मैं, आप देख सकते हैं थोड़े से छोटे टुकड़े हैं ये, ना तो बहुत बड़े हैं ना छोटे। ज़्यादा छोटे अगर आप टुकड़े कर देंगे तो जब पापड़ को आप ग्रेवी में ऐड करेंगे तो पापड़ जो है वो गल जाएगा, दिखेगा ही नहीं और सब्ज़ी भी स्वाद नहीं बनेगी। तो इस तरीके से मैंने सारे पापड़ को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। तो इस तरह से आपको इन्हें तोड़ना है। अब इन्हें साइड में रख देंगे। अब हम लेंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल गरम होने के बाद इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डालेंगे। अब हींग और जीरा को थोड़ा सा चला देंगे ताकि ये पक जाए। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है। साथ ही दो बारीक कटी हुई इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। अब प्याज और हरी मिर्च को आपको मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। तो प्याज जब तक हल्के लाल नहीं हो जाते तब तक इन्हें हम पकाएंगे। तो जब तक हमारे प्याज पकते हैं हम फटाफट से सब्ज़ी के लिए मसाला बना के रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी ले ली है। इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर मैं इसमें और डाल रही हूँ। आधा बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे।
और एक छोटा चम्मच डालेंगे नमक। तो नमक इस सब्ज़ी में आपको कम डालना है क्योंकि पापड़ में भी नमक है, तो अपने अंदाज से ही डालिएगा। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें बारीक कुटा हुआ लहसुन डालेंगे। तो 10 से 15 लहसुन की कलियों को मैंने कूट करके लिया है, ये डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दही। तो एक चौथाई कप मैं इसमें फ्रेश दही डाल रही हूँ। ज़्यादा खट्टा दही आपको नहीं लेना है, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा सब्ज़ी में। अब दही के अंदर आप सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो आप देखिए मसाला यहाँ पर थोड़ा ड्राई लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाल लेंगे। तो दो बड़े चम्मच जितना मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। मसाला ड्राई नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपको पानी कम लगता है तो आप इसमें और पानी डाल सकते हैं। तो सारे मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाला एकदम रेडी है। तो इसे साइड में रखते हैं और प्याज को चेक करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि प्याज भी यहाँ पर अच्छे से लाल हो गए हैं, पक चुके हैं। तो इसमें डाल देंगे हम ये तैयार करा हुआ मसाला। तो सारा मसाला आप इसमें डाल दें। और जो कटोरी में थोड़ा मसाला लग रहा है, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके पानी भी इसमें डाल दिया है। अब हम मसाले को अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो आपको इसे लो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाना है, क्योंकि मसाले में हमने दही डाला है। अगर आप दही को लगातार नहीं चलाएंगे तो दही फट जाता है और सब्ज़ी स्वाद नहीं बनती है। तो लगातार चलाते हुए इसे आपको तब तक पकाना है जब तक कि ऑयल बिल्कुल सेपरेट नहीं हो जाता और मसाला एकदम गाढ़ा नहीं हो जाता। मसाले को पकाते हुए मुझे दो मिनट हो गए हैं और अब आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे से यहाँ पर पक चुका है, बिल्कुल गाढ़ा हो गया है और ऑयल भी सेपरेट हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे पानी। तो दो कप मैं इसके अंदर यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। ये पूरा 500 ml पानी है। अब आप सारे मसालों को पानी के अंदर अच्छे से एक बार मिक्स कर दें। अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा करके हाई फ्लेम पर पानी में उबाल आने तक इसे आपको पका लेना है। तो देखिए पानी में उबाल आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पापड़। तो ये सारे पापड़ आप ग्रेवी में डाल दें। अब बिल्कुल हल्के हाथ से पापड़ को आप ग्रेवी के अंदर डुबो दें, क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं और पानी के अंदर जाते ही ये एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं और ग्रेवी को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हैं। तो अच्छे से इसे आपको मिला देना है। अब इस पे हम ढक्कन लगाएंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे आपको केवल एक मिनट के लिए पकाना है, क्योंकि इससे ज़्यादा इसे अगर आप पकाएंगे तो पापड़ गल जाएंगे। तो केवल एक मिनट तक पका लें। एक मिनट हो गई है और ये देखिए आप, पापड़ हमारे एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं और ग्रेवी भी पहले से गाढ़ी हो गई है। आप देख सकते हैं सब्ज़ी यहाँ पर लगभग बन करके रेडी है। अब आखिर में इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। अब आप गैस को बंद कर दें और ये लीजिए दोस्तों, पापड़ की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी बन करके तैयार है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। तो दोस्तों, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.